हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava View Android mobile phone में आप जो है स्क्रीन लॉकिंग साउंड सेटिंग को आप जो है डिसेबल कैसे कर सकते हैं और ये screen screen locking sound setting जो है डिसेबल करने के बाद कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और आपको जो है नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको साउंड का ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड पर आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको साउंड के इस पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है स्क्रीन लॉकिंग साउंड का ये ऑप्शन मिल जाएगा। इसके सामने एक बटन दे रखा है, आपको इस बटन को सिलेक्ट करना है तो ये सेटिंग जो है डिसेबल हो जाएगी। अब मैं आपको जो है ये पहले बता देता हूँ, ये सेटिंग जो है डिसेबल करने से पहले कैसे काम करती है और डिसेबल करने के बाद कैसे काम करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को लॉक करते हैं, ठीक है, तो एक साउंड क्रिएट होता है, ठीक है। तो इसीलिए इस सेटिंग का नाम है स्क्रीन लॉकिंग साउंड। अब आप जो है इस सेटिंग को बटन दबा के डिसेबल कर देंगे, यानी कि ऑफ कर देंगे, तो अब आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन को इस तरीके से ऑफ करेंगे तो कोई भी साउंड यहाँ पर जो है क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके Lava View Android mobile phone में, ठीक है। अब मैं आपको ये बता देता हूँ आप ये सेटिंग शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं, यानी कि स्क्रीन लॉकिंग साउंड सेटिंग को आप अपने Lava beu फ़ोन में आप जो है शॉर्टकट तरीके से सेटिंग को कैसे ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है कि मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए और आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन नजर आएगा। सर्च सेटिंग पे आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है स्क्रीन लॉकिंग साउंड, ठीक है। तो जो सेटिंग का नेम है वो आपको यहाँ पर जो है टाइप कर देना है और आपको पूरा नेम जो है आपको टाइप करना है स्क्रीन लॉकिंग साउंड, ठीक है। तो नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा आपका स्क्रीन लॉकिंग साउंड का। जब ये ऑप्शन शो हो जाएगा नीचे की साइड में आपके फ़ोन में, तो इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको जो है डायरेक्टली इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को जो है हाईलाइट करके दिखाता है। तो ये मैंने आपको एक जो है शॉर्टकट तरीका बता दिया इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से कैसे आप जो है ढूंढ सकते हैं अपने Lava View Android mobile phone में।